नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको सुनाऊंगी, पंच्तंत्र की कहानी, चतुर खर्गोश और शेर, दोस्तों, किसी घनेवन में एक बहुत बड़ा शेर रहता था, वो रोच शिकार पर निकलता और एक नहीं, दो नहीं कई-कई जानवरों का काम तमाम कर देता जंगल के जानवर दरने लगे कि अगर शेर इसी तरह शिकार करता रहा तो एक दिन ऐसा आएगा कि जंगल में कोई भी जानवर नहीं बचेगा सारे जंगल में संसनी फैल गई, शेर को रोकने के लिए कोई न कोई उपाय करना जरूरी था एक दिन जंगल के सारे जानवर रिकठा हुए और इस प्रशन पर विचार करने लगे अंग में उन्होंने टैक किया कि वे सब शेर की पास जाकर उनसे इस बारे में बात करें दूसरे दिन जानवरों के एक दल शेर की पास पहुँचा उनके अपनी ओर आते देख शेर घबरा गया और उसने गरच कर पूछा क्या बात है तुम सब यहां क्यों आ रही हो जानवर दल के नेता ने कहा महराज हम आपके पास निवेदन करने आये हैं आप राजा हैं और हम आपकी प्रजा जब आप शिकार करने निकलते हैं तो बहुत जानवर मार डालते हैं आप सब को खा भी नहीं पाते इस तरह से हमारी संख्या कम होती जा रही है अगर ऐसा ही होता रहा तो कुछ ही दिनों में जंगल में आपके सिवाए और कोई भी नहीं बचेगा प्रजा के बिना राजा भी कैसे रह सकता है यदि हम सब ही मर जाएंगे तो आप भी राजा नहीं रहेंगे हम चाहते हैं कि आप सदा हमारे राजा बने रहें आप से हमारी विनती है कि आप अपने घर पर ही रहा करें हर रोच स्वयम आपके खाने के लिए एक जानवर भीज दिया करेंगे इस तरह से राजा और प्रजा दोनों ही चैन से रह सकेंगे शेर को लगा कि जानवरों की बात में सच्चा आए है उसने पलभर सोचा फिर बोला अच्छी बात है मैं तुम्हारे सुझाव को मान लेता हूँ लेकिन याद रखना अगर किसी भी दिन तुमने मेरे खाने के लिए पूरा भोजन नहीं भीजा तो मैं जितने जानवर चाहूंगा मार डालूंगा जानवरों के पास तो और कोई चारा नहीं इसलिए उन्होंने शेर की शर्ट मान ली और अपने अपने घर चले गए उस दिन से हर रोज शेर के खाने के लिए एक जानवर भीजा जाने लगा इसके लिए जंगल में रहने वाले सब जानवरों में से एक एक जानवर बारी बारी से चुना जाता था कुछ दिन बात खर्गोशों की बारी भी आ गई शेर के भोजन के लिए एक नने से खर्गोश को चुना गया वो खर्गोश जितना छोटा था उतना ही चतुर भी था उसने सोचा बेकार में शेर के हाथों मरना मूर्खता है अपनी जान बचाने का कोई न कोई उपाय अवर्ष करना चाहिए और हो सकी तो कोई यसी तरकीब धूंडनी चाहिए जिसे सभी को इस मुसीबत से सदा के लिए चुटकारा मिल जाए आखिर उसने एक तरकीब सोची निकाली खरगोश धीरे धीरे आराम से शेर के घर की ओर चल पड़ा जब वह शेर के पास पहुँचा तो बहुत देर हो चुकी थी भूख के मारे शेर का बुरा हाल हो रहा था जब उसने सिर्फ एक छोटे से खरगोश को अपनी ओराते देखा तो गुस्से से बौकला उठा और गरज कर बोला किसने तुम्हें भेजा है एक तो पिद्दी जैसे हो दूसरे इतनी देर से आ रहे हो जिन वेवकुफों ने तुम्हें भेजा है मैं उन सब को ठीक करूँगा एक एक का काम तमाम न किया तो मेरा नाम भी शेर नहीं नने खरगोश ने आदर से जमीन तक जुक कर महराज अगर आप क्रिपा करके मेरी बात सुन ली तो मुझे या और जानवरों को दोश नहीं देंगे वे तो जानते थे कि एक छोटा सा खरगोश आपके भोजन के लिए पूरा नहीं पड़ेगा इसलिए उन्होंने छे खरगोश भीजे थे लेकिन रास्ते में हमें एक और शेर मिल गया उसने पांच खरगोशों को मार कर खा लिया ये सुनते ही शेर दहार कर बोला सरकार आपको पता नहीं कि आपने क्या अंधिर कर दिया है हम सब अपने महराज के भोजन के लिए जा रहे थे लेकिन आपने उनका सारा खाना खा लिया है हमारे महराज ऐसी बाते सहन नहीं करेंगे वे जरूर ही यहां आकर आपको मार डालेंगे इस पर उसने पूछा कौन है तुम्हारा राजा? मैंने जवाब दिया हमारा राजा जंगल का सबसे बड़ा शेर है. महाराज, मेरे ऐसा कहते ही वह गुसे से लाल पीला होकर बोला बेवकुफ इस जंगल का राजा सिर्फ मैं हूँ. यहां सब जानवर मेरी प्रजा हैं. मैं उनकी साथ जैसा चाहूं वैसा कर सकता हूं. जिस मूर्ख को तुम अपना राजा कहते हो उस चोर को मेरे सामने हाजर करो. मैं उसे बताऊंगा कि असली राजा कौन है? महाराज इतना कहकर उस शेर ने आपको लिवाने के लिए मुझे यहां भेज दिया. खरगोश की बात स से नमार दूंगा मुझे चैन नहीं मिलेगा. बहुत अच्छा महाराज, खरगोश ने कहा, मौथी उस दुष्ट की सजा है. अगर मैं और बड़ा और मजबूत होता तो मैं खुद ही उसकी टुकडे टुकडे कर देता. चलो, रास्ता दिखाओ. शेर ने कहा, फोरण होता है. मैं उससे निपत लूंगा. शेर ने कहा, तुम ये बताओ कि वह है कहा. पहले जब मैंने उसे देखा था तब तो वह यहीं बाहर खड़ा था. लगता है आपको आता देखकर वह किले में घुस गया. आए मैं आपको दिखाता हूँ. खरगोश ने कुए के नजदी की गून सुनकर उसने समझा की दूसरा शेर भी दहार रहा है. दुश्मन को तुरंत मार डालने के एरादे से वह फॉरन कुए में कूट पड़ा. कूदते ही पहले तो वह कुए की दिवार से टक्राया फिर धढाम से पानी में गिरा और डूप कर मर गया. इस तरह पाकर ननहा खरगोश घर लोटा. उसने जंगल के जानवरों को शेर के मारे जाने की कहानी सुनाई. दुश्मन के मारे जाने की खबर से सारे जंगल में खुशी फैल गई. जंगल की सभी जानवर खरगोश की जय जय कार करने लगे. C. भोर संकत की परिस्थितियों में भी हमें सूज बूज और चतुराई से काम लेना चाहिए और आखिरी दम तक प्रयास करना चाहिए सूज बूज और चतुराई से काम लेकर हम भयंकर संकत से उबर सकते हैं और बड़े से बड़े शक्तिशाली शत्रू को भी पराजित कर सकते हैं धन्यवाद दोस्तों वीडियो को लाइक करें और अपनी राइ कॉमेंट बॉक्स में जरूर दे और हाँ चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले ताकि आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें